तो चलो प्यारे बच्चों, ये एक अच्छा सा सवाल है, इसको देखो। इस टाइप के क्वेश्चन नीट में आते हैं और आपको करने आना चाहिए यार। Two bar magnets है having same geometry, same geometry मतलब उनका लेंथ, एरिया, क्रॉस सेक्शन सब सेम है, with magnetic moment M and two M. देखो हर एक का magnetic मोमेंट अलग है। एक बार मैग्नेट ऐसे है, ठीक है, और are placed in such way that similar poles are side by side, then its time period is T one. Similar poles are same side, मतलब अगर इसका ये नॉर्थ पोल है और इसका ये साउथ पोल है तो दूसरा वाला जो बार मैग्नेट है वो उसका जो है वो साइड बाय साइड एक के ऊपर एक रखे गए हैं, तो सिमिलर इसका नॉर्थ पोल है और इसका साउथ पोल है, ऐसे रखे गए हैं, ठीक है। और इसका magnetic moment M है और इसका magnetic moment 2m है, ठीक है ना, समझ में आया। तो टाइम पीरियड जब इनको ऑसिलेट कराया गया एक साथ, अगर मैं यहाँ से एक स्ट्रिंग से अटैच कर दूँ, ठीक है ना, और फिर मैं इनको ऑसिलेट कराऊँ तो टाइम पीरियड मुझे मिला टी वन, समझ में आया। Now polarity of one of magnet is reverse और टाइम पीरियड टी टू कितना होगा। तो सबसे पहले देखो टाइम पीरियड क्या होता है। अगर वाइब्रेशन मैग्नेटोमीटर पढ़े हो तो time period two pi I over moment of inertia I over M और बी अंडर रूट, ठीक ना, where I is the moment of inertia about centre of rotation, जहाँ पर सेंटर ऑफ मास है वहाँ पे जो है रोटेशन हो रहा है एक्सिस, और यहाँ पर और मोमेंट तुम देखोगे मैं एम क्या है magnetic मोमेंट, और बी क्या है magnetic field, external magnetic field. तो यहाँ पर टी और एम में रिलेशन हमें नहीं, बाकी दोनों मैग्नेट के लिए सेम रहेगा पोलैरिटी बदलने पे। तो टी यहाँ से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है under root M magnetic moment, ठीक है। तो सबसे पहले दोनों का नेट magnetic मोमेंट पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। तो नेट magnetic मोमेंट पहले जो आ जाएगा, magnetic मोमेंट अगर ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है तो magnetic मोमेंट साउथ से नॉर्थ होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, और इसका magnetic मोमेंट ऐसे होगा, ठीक है। तो नेट magnetic मोमेंट यहाँ पे आ जाएगा, इन दोनों का vector sum, magnetic moment south से नॉर्थ होता है, एक का m है और दूसरे का 2m है, तो नेट magnetic मोमेंट पहले केस में जो आ जाएगा नेट magnetic मोमेंट, ठीक है ना, वो आ जाएगा थ्री एम, ये वाली चीज़ इक्वेशन नंबर फर्स्ट। इसको मैं दो बार लगाऊंगा दो कंडीशन में। अब अगेन जो कहा, कहा जा रहा है दोबारा इनकी पोलैरिटी बदल दी गई, तो अगर पोलैरिटी बदल दी गई है तो ये देखो इनको मैं ऐसे रख दिया, साउथ वाला ऐसे है, नॉर्थ वाला ऐसे है। अब दूसरे मैग्नेट को मैं थोड़ा सा उल्टा करके रख दिया और उसको मैंने ऐसे रख दिया, उसका नॉर्थ वाला यहाँ आ गया और यहाँ साउथ वाला आ गया, ठीक है ना। तो पोलैरिटी बदल गई तो magnetic मोमेंट पहले वाले का अभी भी ऐसे रहेगा, साउथ से नॉर्थ होता है, लेकिन इसका magnetic मोमेंट बदल गया होगा। तो अब जो नेट magnetic मोमेंट जो नेट आ जाएगा दूसरे केस में, उसको मैं एम टू से डिनोट कर देता हूँ, तो आ जाएगा M one बड़े वाले में से छोटा वाला घटा दो क्योंकि हमें मैग्नीट्यूड चाहिए, तो तो 2m माइनस M, तो नेट magnetic मोमेंट जो आ जाएगा वो m आ जाएगा, ठीक ना, क्योंकि magnetic मोमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो m2 आ जाएगा m, समझ में आया। तो इस हिसाब से हमें <coughs> मिल जाएगा। तो अब जो टाइम पीरियड यहाँ पर तुम देखोगे तो time period is T two upon T one की जो वैल्यू आ जाएगी इनवर्स में है, तो एम वन अपान पहले केस का दूसरे केस का और अंडर रूट, ठीक है। तो एम वन पहले केस का था, ये आ जाएगा थ्री टाइम्स एम, और एम टू दूसरे केस का था और ये, तो ये आ जाएगा यहाँ से रूट थ्री आ जाएगा। और अगर यहाँ से रूट थ्री आ जाएगा तो अब मुझे टी वन टी टू में अगर रिलेशन चाहिए तो थोड़ा सा मैं यहाँ से T two upon T one की जो वैल्यू आ जाएगी रूट थ्री अपान वन, तो root three upon one root three one point seven three two, तो ये आ जाएगा one. Since root three is greater than one that's why T two is greater than T one. तो वैसे भी यार देखो magnetic मोमेंट सेकेंड केस में magnetic मोमेंट कम हो गया है तो टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, ठीक है ना। तो T two is greater than T one, तो ए ऑप्शन अपना यहाँ से मैच कर जाता है, ठीक है ना। थैंक यू, ये सारे गलत हैं। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा क्वेश्चन था, थैंक यू।